Hello guys, welcome to all in next fame. This is Rakesh Chauhan और आज हम पढ़ने वाले हैं मून के बारे में। साथ के साथ हम सोलर इक्लिप्स और ल्यूनर इक्लिप्स भी देखेंगे, यानी कि सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण के बारे में भी पढ़ने वाले हैं। तो आइए हम अपने टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। गाइज, आपको मैं एक बात बता देना चाहता हूं कि बुक्स में पढ़ने को बहुत कुछ है, आप पढ़ते जाएंगे तो डिटेल में चले जाएंगे, और हमें एग्जाम को अगर क्वालिफाई करना है तो वही चीजें पढ़े जो आपसे एग्जाम में पूछा जाता है, यानी कि सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ाई करेंगे तो काफी बेस्ट रहेगा और एग्जाम को आप इजीली क्वालिफाई कर पाएंगे। तो बात करें गाइस हम मून की, तो आप लोगों ने मून के बारे में बहुत कुछ सुना होगा, चांद के बारे में। जब हम छोटे होते हैं तो हमें कहानियां सुनाई जाती है, चंदा मामा, और वहीं जब हम बड़े हो जाते हैं तो चांद की उपमा दी जाती है। जैसे आपने गानों में सुना होगा, चांद सी महबूबा हो कब ऐसा मैंने सोचा था, हाँ तुम बिल्कुल वैसी हो जैसा मैंने सोचा था, चांद सा रोशन चेहरा, जुल्फों का रंग सुनहरा। तो ऐसे ऐसे गाने आपने सुने होंगे, यानी कि चांद उपमा का काम करता है। तो हम अपने टॉपिक पे अब आते हैं। मून की यदि हम बात करें तो मून क्या है? हमारा अर्थ यानी कि प्लेनेट जो अर्थ है उसकी एक सैटेलाइट। क्या है ये? सैटेलाइट यानी कि उपग्रह है। कौन? चांद पृथ्वी का। अब उपग्रह क्या करते हैं? ग्रहों के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, यानी कि ये अर्थ है तो इसके चारों ओर चक्कर कौन लगा रहा है? मून इसके चारों ओर चक्कर लगा रहा है। इसको क्या बोलेंगे भाई? सैटेलाइट बोलेंगे। ऐसे ही मंगल ग्रह के दो सैटेलाइट फोबोस एंड डिमोस, वो मंगल ग्रह के चक्कर लगा रहे हैं, यानी कि मार्स के चक्कर लगाते रहते हैं। तो सभी जितने सैटेलाइट हैं वो अपने प्लैनेट्स के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। यहां तक क्लियर हो गया होगा। अब यदि बात करें हम मून की, तो मून का हम कितना परसेंट भाग देख पाते हैं? तो मून का हम 59% पार्ट ही देख पाते हैं। मैक्सिमम 59% पार्ट हम मून का देख पाते हैं, यानी कि एक साइड ये मून है, क्लियर है, एक साइड लगभग तो हम देख ही नहीं पाते, क्लियर है, एक साइड हम देख नहीं पाते क्योंकि मून की अपनी लाइट तो है नहीं, ये मून है और मून की अपनी कोई लाइट नहीं है, ये उन्हीं लाइट की वजह से दिखाई देता है जो सन की लाइट है। ये सन है, सन की लाइट आई और ये लाइट रिफ्लेक्ट होके किस पे आती है? अर्थ पे आती है, वो पार्ट हमें दिखाई देता है। तो इसलिए हम मैक्सिमम मून का 59% पार्ट ही देख पाते हैं। वहीं देखो आप इधर जो पीछे का एरिया है, यहां लाइट पड़ी तो हम इस एरिया को देख पा रहे हैं, पीछे वाले एरिया को हम देख पाएंगे क्या? नहीं देख सकते। तो हमेशा याद रखना है 59% हम मैक्सिमम पार्ट जो है मून का वो देख सकते हैं। अब इसके पीछे रीजन क्या है? इसका रीजन है भाई कि rotation time, rotation time equal to revolution, rotation and revolution time जो है मून का वो बिल्कुल फिक्स है, यानी कि 27.3 दिन इसका rotation and revolution time fix है। इस कारणवश हमें हमेशा इसका एक ही हिस्सा देख पाते हैं, यानी कि हम पूरे मून को एक बार में नहीं देख पाते। इसका रीजन यही है कि रोटेशन एंड रिवोल्यूशन टाइम दोनों ही मून का सेम है। इस पॉइंट को आपने याद रखना है। नेक्स्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, ये हमारा अर्थ है, अर्थ, अब ये ऑर्बिट हो गई, क्लियर है। इस ऑर्बिट में कौन मूव कर रहा है, यहां पर मून है। यही बातें मैंने आपको अर्थ के साथ भी बताई थी। अब वहीं मून के बारे में, सभी इलिप्टिकल शेप में मूव करते हैं। अब एक जगह ऐसा भी होगा जहां पर मैक्सिमम दूरी होगी और दूसरी एक कम दूरी वाली एरिया होगी। अब देखो जब भी ऐसी सिचुएशन बनती है, यानी कि दूरी एक ज्यादा है और एक जगह दूरी कम है, तो वहां पर हम क्या करते हैं, हमेशा एवरेज डिस्टेंस को निकालते हैं। क्या निकालते हैं? Average distance. आपने पढ़ा होगा कि अर्थ और मून के बीच में कितनी डिस्टेंस है, तो यहां पर तीन लाख चौरासी हजार तीन सौ पैंसठ किलोमीटर। कई जगह आप ये भी पढ़ने को मिलेंगे तीन लाख चौरासी हजार, क्लियर है। तो अगर एग्जाम में ये तो जरूर आपको देखने को मिलेगा तीन लाख चौरासी, तो ये हो जाएगा भाई राइट आंसर। ये एवरेज डिस्टेंस है मून एंड अर्थ का, क्योंकि यहां पर दूर है और यहां पर पास है, तो एवरेज हमेशा निकाला जाता है। अब जो पास में अर्थ होगा, अर्थ के मून होगा पास में और दूर होगा, जब पास होगा तो इसको बोलेंगे क्या, पेरिगी, पेरिगी, और इसको बोलेंगे दूर वाले को एपोगी, पेरिगी और एपोगी। पेरी मीन्स पास और एपोगी यानी कि दूर, A for away, away means क्या होता है, दूर। तो जब पास होगा उसको पेरिगी बोलना है और जब दूर होगा उसको एपोगी बोलना है। अब इस पॉइंट को मैंने आपको अर्थ में भी समझाया था। अर्थ में क्या बताया था मैंने आपको, ये सन है, और सन के चारों ओर चक्कर कौन लगा रहा है? अर्थ लगा रही है। अब अर्थ एक टाइम होगा जब बहुत दूर होगी और एक टाइम पास होगी। जब पास होगी तो इसको क्या बोलते थे? पेरीहीलियन, पेरीहीलियन, और इसको बोलते थे भाई एपीहीलियन, यानी कि एपी दूर और पेरी पास। अब यहां पर क्या होता था कि एक फिक्स टाइम होता था। फिक्स टाइम कब होता था भाई? ये 3 जनवरी को सबसे पास में होता था, और वहीं दूर की यदि हम बात करें तो ये कब होता था? 4 जुलाई को सबसे दूर होता था। अब यहां पर कोई ऐसा फिक्स टाइम नहीं होता है। क्लियर है? पेरिगी और एपोगी में कोई फिक्स टाइम नहीं होता, तो यहां पर हम फिक्स टाइम नहीं लिख सकते। ये चीजें क्लियर हो गई आपको। 59% हम देख पाते हैं। ये सारी बातें एक एक करके क्लियर करते जाना है आपने। अब मून है तो मून पर धूल के मैदान है, उस धूल के मैदान को शांति का सागर कहा जाता है। यह पॉइंट इंपॉर्टेंट है आपके लिए। धूल के मैदान को क्या कहा जाता है? शांति का सागर, शांति का सागर यानी कि sea of tranquillity, sea of tranquillity इसको बोलते हैं भाई धूल का मैदान। अब इस धूल के मैदान से एक इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना है कि यहीं पर नील आर्मस्ट्रॉन्ग यानी कि चांद पर रखने वाला पहला व्यक्ति कौन था? तो नील आर्मस्ट्रॉन्ग कब पहुंचे थे? 20 जुलाई 1969 को यहां पर पहुंचते हैं चांद पे। यह पॉइंट इंपॉर्टेंट, 20 जुलाई 1969 को कौन पहुंचता है? Neil Armstrong. अब ये किससे पहुंचे? अपोलो 11 से। अपोलो 11 से पहुंचते हैं। ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट लिख रहा हूं भाई। अब मून की थोड़ी सी और बात करते हैं। मून ये समझते हैं, ये मून है। अब मून का भी नॉर्थ पोल होगा, ये नॉर्थ पोल, और यहां क्या है? South pole. तो north pole and south pole, south pole पे हाईएस्ट पीक है मून की, वो कौन सी है? लिब्नटीज, लिब्नटीज पर्वत।
सबसे हाईएस्ट पीक ही भाई किसकी, तो वो है मून की। अगर हम अर्थ की बात करें तो वो क्या है, माउंट एवरेस्ट 8848 मीटर की। तो ये सभी पॉइंट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। वहीं यदि हम बात करें, आपने पढ़ा था लास्ट क्लास में कि सूरज का प्रकाश पृथ्वी तक कितने सेकंड में पहुंचता है, तो ये मैंने बता दिया आपको 500 सेकंड में। कितने में? 500 सेकंड में। अब एक मिनट में कितने सेकंड? 60, तो छह अठे अड़तालीस, यानी कि 8 मिनट क्या हो गया, ये 20 सेकंड हो गया। तो ये एग्जाम में पूछ लेता है कि सूर्य से प्रकाश को आने में कितना समय लगता है, तो 8 मिनट 20 सेकंड। कई जगह आपको ये भी देखने को मिल जाएगा 8 मिनट 16.6 सेकंड भी देखने को मिल जाएगा, कई जगह 8.3 मिनट भी देखने को मिल जाएगा। तो सब सही है भाई अपनी जगह, और एग्जाम में एक ही ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। अब यहां पर सवाल आता है कि चांद से अर्थ पर लाइट कितनी देर में आती है, तो वो आती है भाई 1.26 सेकंड में चांद से लाइट पृथ्वी तक आ जाती है। और चांद की कोई अपनी लाइट नहीं है, वो सन के लाइट को रिफ्लेक्ट करता है, यह आपको याद रखना है। यहां तक आपने समझ लिया। अब एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट है भाई चांद का कि चांद पर जो ग्रेविटी है वो कितनी है, तो वो है भाई one by six, one by six gravity of earth, यानी कि अर्थ की जो ग्रेविटी है, अर्थ की ग्रेविटी कितनी है भाई, तो वो है 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर अर्थ की ग्रेविटी है। तो चांद पे कितनी होगी, इसका आप वन बाय सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे, वही आ जाएगा। अब देखिए 9.8 इसको मल्टीप्लाई कर देंगे वन बाय सिक्स से। अब इसको हम समझने की कोशिश करते हैं। अगर सपोज that एक व्यक्ति का भार इंडिया में यानी कि अर्थ में कहीं भी 60 किलो का है, कितना है, 60 किलोग्राम आ रहा है उसका भार, यदि वेट की मैं बात कर रहा हूं, तो ये व्यक्ति कहां हो जाएगा, जब चांद पे होगा तो इसका कितना वजन होगा यहां पर, तो ये हो जाएगा भाई सिर्फ आपका 10 किलो का। कितना हो जाएगा, 10 किलो का, यानी कि वहां पर हल्का महसूस करेंगे, वहां पर ग्रेविटी नहीं है। देखो मास जो होता है, मास को कोई चेंज नहीं कर सकता, मास फिक्स्ड होता है। और भार की यदि हम बात करते हैं तो वहां पर क्या जुड़ जाती है, एम जी हो जाता है। ठीक है भाई, तो ग्रेविटी के साथ आती है। तो यहां पर हम अगर 60 किलो कोई व्यक्ति है तो ऊपर जाके कितना होगा चांद पे, 10 किलोग्राम का रह जाएगा। तो ये चांद के इंपॉर्टेंट फैक्ट हो गए जहां से चांद से आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। चांद का हम हमेशा वही हिस्सा देखते हैं, वही पार्ट देखते हैं जहां पर सन की लाइट रिफ्लेक्ट होके आती है, हम उसी पार्ट को ओनली देख पाते हैं। ये आपको याद रखना है। और चांद जो है अर्थ, ये सपोज ये अर्थ है, तो अर्थ का के जो ऑर्बिट में मूव करता है वो तो इस तरीके से, ये ऐसे मूव कर रहा है, और यहाँ पर सेंटर है भाई, इस तरीके से भी हो देखने को मिल सकता है, इस तरीके से भी, ऐसे भी हो सकता है, ठीक है। तो ऑर्बिट्स है वो इस तरीके को देखने को मिलेगा। क्लियर है?